JRD Tata प्रसीद उद्योगपती का नाम तो सभी ने सुना ही होगा उनका एक मित्र था वो अक्सर अपना पैन या तो खो देता या कहीं रख कर भूल जाता इसलिए वो हमेशा सस्ता पैन रखता ताकि खो जाये तो उसे खो जाने पर चिंता ना हो एक दिन उस दोस्त ने टाटा को अपनी बुरी आदत के बारे में बताया JRD Tata ने अपने दोस्त को सबसे कीमती पैन रखने की सला थी टाटा की सला पर गौर करते वे दोस्त ने सोने का पैन खरीद लिया 6 माँ बाद जब टाटा अपने दोस्त से मिले तो उन्होंने पूछा क्या उसके पैन खोने का सिल्सला अभी भी जारी है तो दोस्त बोला नहीं अब उसने सोने का पैन खरीद लिया और उस पैन के बारे में बड़ा ही सावचेत हैं उसे भी या नहीं पता कि पैन खोने की उसकी आदत कैसे छूट गए तब टाटा बोले तुमारे में कोई कमी नहीं है कमी उस सस्ते पैन में थी जिसकी कीमत तुमारे नजर में कुछ नहीं थी हम उस चीज को संबाल के रखते हैं उसकी देखरेक करते हैं जिसकी कीमत हमारे कीमती है तो हम उनसे अच्छा बड़ताव करते हैं यदि हमारी नजर में पैसा या समय कीमती है तो उसे हम सोच समझ कर खर्च करते हैं